नमस्कार विद्यार्थियों, मैं पंकज पांडे HINDI PARIWAR में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके सामने उपस्थित हूं सीबीएसई class 9th के राइटिंग स्किल से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर, जिसका नाम है नारा लेखन, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं slogan writing. तो आज के वीडियो में हम यही सीखेंगे कि नारा लेखन किसे कहते हैं और एग्जाम में इससे संबंधित प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं और हमें किन-किन चीजों का ध्यान देना होता है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि नारा लेखन से संबंधित प्रश्न आपका कभी गलत ना हो तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि वीडियो के अंत में हमने आपको नारा लेखन के इतने एग्जाम्पल्स दिए हैं कि अगर आपने वो अच्छे से समझ लिया, सीख लिया, तो आपका नारा लेखन से संबंधित प्रश्न कभी गलत नहीं होगा। और अगर एग्जाम में कोई टॉपिक आता है तो नारा लेखन हम बनाएंगे कैसे उस पे, ये भी मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिए। तो आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम ये जानेंगे कि नारा लेखन किसे कहते हैं। नारा का अर्थ है शब्दों को जोर से बोलना। इसे अंग्रेजी में slogan writing भी कहते हैं। शब्दों को जोर से बोलना, किसी भी शब्दों को। और नारा की परिभाषा अगर बात करें तो कुछ ऐसे वाक्य अथवा शब्दों के समूह जिनमें लोगों को प्रेरणा देने की शक्ति हो। ऐसे वाक्य या शब्दों का ऐसा समूह जिससे लोगों को प्रेरणा मिले, लोगों को कुछ सीखने के मिले तथा लोगों के मन मस्तिष्क पर ऐसा असर डाले कि वो फिर भुलाए न भूले, वो नारा कहलाता है। नारा का मतलब ही है लोगों को प्रेरणा देना। जैसे एग्जाम्पल की बात करें, हम सबका एक ही नारा, सबसे प्यारा देश हमारा। इससे बेहतरीन नारा तो कुछ हो ही नहीं सकता। हम सबका एक ही नारा, सबसे प्यारा देश हमारा। अगर दूसरे नारे की बात करें तो कहीं-कहीं ऐसे भी सुनाई देता है, अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता। लेकिन इसे हम परीक्षा में नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते, उसका कारण मैं आपको आगे समझाता हूं। अब हम देखेंगे कि नारा का उद्देश्य क्या होता है। तो नारा का उद्देश्य समाज में जागरूकता फैलाना होता है। समाज में जागरूकता फैलाने के लिए नारा का प्रयोग किया जाता है। पॉइंट नंबर 2, एक आदर्श संदेश लोगों तक पहुंचाना होता है। नारा का दूसरा उद्देश्य होता है आदर्श संदेश, लोगों तक अच्छा संदेश। मैंने आपको बोला कि अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता, ये आदर्श संदेश हमको नहीं दे रहा है, ये हमें सही सीख नहीं दे रहा है, ये हमको गलत सीख दे रहा है, इसलिए ये नारा लेखन में नहीं आएगा।
क्योंकि नारा का उद्देश्य ही होता है कि अच्छी सीख लोगों को देना। पॉइंट नंबर थ्री, किसी अभियान की तरह लोगों का ध्यान आकर्षित करना। कोई अभियान चला रहे हैं देश को बदलने की, समाज को बदलने की, बुराइयों को दूर करने की, तो उस अभियान की तरफ, जैसे अगर मैं एग्जांपल दूं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो ये देश की बुर-, ये, ये हमारे समाज में बुराई है। आज तो समाज बदल गया, आज हम बोल सकते हैं कि हमारे देश की बेटियां किसी भी फील्ड में बेटों से पीछे नहीं है, क्योंकि एक कवि ने कहा है कि बेटियां घर में हो तो घर की दीवारें बोलती हैं, बेटियां घर की पुरानी खिड़कियों को खोलती है, बेटियों ने हमेशा माँ बाप का नाम ही रोशन किया है। कभी मीराबाई बन जहर का प्याला पिया है, तो कभी रानी लक्ष्मीबाई बन समूचे मैदान में खड़ी है, तो कभी सुरलता मंगेशकर सुर के समंदर डोलते हैं। अरे वो लोग मूर्ख हैं जो बेटियों को बेटों से कम तोलते हैं, अरे वो लोग मूर्ख हैं जो बेटियों को बेटों से कम तोलते हैं। तो ये भी एक संदेश हमको दे रहा है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तो नारा का काम ही है अभियान की तरफ लोगों का ध्यान आकर्षित करना। आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर फोर, कम शब्दों में अपनी बात जन तक पहुंचाना। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इससे कम शब्दों में हम और अपनी बात कह ही नहीं सकते। तो याद रखो, नारा का उद्देश्य होता है कम शब्दों में अपनी बात लोगों तक पहुंचाना। अब आगे हम देखते हैं कि नारा के प्रकार कितने होते हैं। तो नारे के प्रकार होते हैं, पहला सामाजिक नारा, दूसरा धार्मिक जो धर्म से संबंधित है, तीसरा राजनैतिक जो राजनीति से संबंधित है। जैसे आजकल छोटे से भी बच्चे से पूछो अब की बार, तो उसके जुबान पर आ ही जाता है मोदी सरकार। तो ये राजनैतिक नारा है। उत्साहदायक नारा मतलब जो हमारे अंदर जोश भरता है, जैसे तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। व्यावसायिक नारा जो हमारे व्यवसाय से संबंधित होता है। आध्यात्मिक नारा आध्यात्म से, एवं प्रेरकात्मक नारा जो हमें प्रेरणा दे। तो ये नारे के प्रकार हैं। अब हम देखेंगे नारा लेखन में ध्यान देने वाली बातें क्या होती है, जहां बच्चे गलती करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर आता है भाषा। भाषा शुद्ध और सरल होनी चाहिए, क्योंकि कई बार बच्चे इंग्लिश मीडियम में पढ़ने का असर उन पर इतना होता है कि वो अंग्रेजी भाषा का भी प्रयोग नारा लेखन में कर देते हैं, अपनी मातृभाषा का भी प्रयोग नारा लेखन में कर देते हैं। वो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। भाषा शुद्ध होनी चाहिए, सरल होनी चाहिए। दूसरा, तुकांत पंक्तियां। तुकांत पंक्तियां मतलब राइमिंग वर्ड्स, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं राइमिंग वर्ड्स, उसे बोलते हैं तुकांत।
तो नारे में तुकबंदी हो और लय का सही प्रयोग ही नारे को आकर्षक बनाता है। जब भी नारा बनाओ, जब भी नारा लेखन लिखो तो उसमें लय होना चाहिए, तुकबंदी होनी चाहिए। जैसे बेटी बचाओ तो अंत में क्या आया बचाओ, बेटी पढ़ाओ अंत में क्या आया पढ़ाओ, तो बचाओ पढ़ाओ राइमिंग वर्ड है। और जैसे वृक्ष लगाओ जीवन बचाओ, तो लगाओ बचाओ ये राइमिंग वर्ड है, ये तुकांत पंक्तियां। तो नारे में तुकबंदी होना बहुत ही आवश्यक है। तीसरा नंबर संक्षिप्तीकरण, नारे को हम कम से कम शब्दों में लिखेंगे। नारे को लिखते समय ध्यान रखना चाहिए कि वह संक्षिप्त हो, छोटा हो और ऐसा हो कि सुनने वाला प्रभावित हो। कहते हैं कम लिखो, काम का लिखो, अच्छा लिखो। पॉइंट नंबर फोर, प्रेरकता। नारा सदैव एक आदर्श संदेश के साथ लिखा जाना चाहिए, जिससे लोगों को अच्छी सीख मिले, जिससे लोगों को अपने जीवन को बदलने में मदद मिले, जिसमें लोगों को प्रेरणा करने की क्षमता हो। तो नारा लेखन में ध्यान देने वाली बात यही है, भाषा सही होनी चाहिए, तुकांत पंक्तियां होनी चाहिए, संक्षिप्त होना चाहिए और लोगों को प्रेरणा मिलनी चाहिए और इसकी शब्द सीमा 10 से 15 शब्दों में होनी चाहिए। ज्यादा लिखने से अच्छे मार्क्स नहीं मिलेंगे, याद रखना। कम लिखो, काम का लिखो, अच्छा लिखो। अब आइए हम कुछ प्रसिद्ध नारा लेखन का एग्जाम्पल देखते हैं जो कि अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। जैसे सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। भगत सिंह ने कहा था, इंकलाब जिंदाबाद। लाल बहादुर शास्त्री ने कहा, जय जवान जय किसान। अब उसमें एक और ऐड हो गया है, जय विज्ञान। बापू ने कहा, करो या मरो। ये स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित नारे हैं। अगर परीक्षा में आ गया कि स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित कुछ प्रसिद्ध नारे लिखो, तो आप ये सब बड़ी आसानी से लिख सकते हो, आपको 110% अच्छे मार्क्स मिलेंगे। और अक्सर एग्जाम में पूछता है कि स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े हो प्रसिद्ध नारे लिखो, तो आपके सामने ये चार हैं। सुभाष चंद्र बोस द्वारा कई बातें, भगत सिंह द्वारा कई बातें, लाल बहादुर शास्त्री द्वारा कई बातें, बापू द्वारा कई बातें। इसके अलावा भी अगर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं तो कुछ अन्य प्रसिद्ध नारे आपके सामने ये हैं, जैसे जल है तो कल है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, पेड़ लगाओ पेड़ बचाओ, जल ही जीवन है, आत्मनिर्भर भारत समर्थ भारत। ये कुछ प्रसिद्ध नारे। और कभी-कभी एग्जाम में होता है कि ऐसा टॉपिक दे दिया जिसपे नारे आपको याद ही नहीं है, तो उस पे नारे कैसे बनाओगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। बस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अब जैसे दो पंक्तियों के नारों की बात करें तो हमारी सांसें हो रही हैं कम, आओ मिलकर वृक्ष लगाएं हम।
अगर पर्यावरण पे आ गया, पर्यावरण प्रदूषण पे आ गया, वृक्ष पे आ गया, वृक्षारोपण पे आ गया, तो आप ये नारा आसानी से लिख सकते हो। हमारी सांसें हो रही है कम, आओ मिलकर वृक्ष लगाएं हम। दूसरा नारा, एक नया सवेरा लाएंगे, पूरे भारत को स्वच्छ बनाएंगे। जब भी पूछेगा तो ऐसे ही टॉपिक्स पे पूछेगा एग्जाम में, या तो पर्यावरण पे या तो स्वच्छ भारत पे। तीसरा, छोड़ो अपने सारे काम, पहले चलो करें मतदान। तो ये सारी चीजों को मैंने ध्यान में रखकर ये वीडियो बनाया है कि अगर नारा लेखन का ये वीडियो आपने देखा तो इसके आगे कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। सौ बात की एक बात, हम सब मिलकर रहे साथ। तो जैसा मैंने आपको बोला था, अगर ऐसा टॉपिक आ गया जिसपे आपको नारा लेखन नहीं याद है, आपने नहीं पढ़ा है, तो बनाओगे कैसे? बहुत आसान है, बस इसे याद रखो, एक लाइन याद रखो, सौ बात की एक बात। अब बात का राइमिंग वर्ड क्या है? साथ। अब ऐसा थोड़ा सा दिमाग लगाओ, कोई भी टॉपिक आ गया, मान लो वृक्षारोपण ही आ गया और आपको नारा लेखन नहीं याद है, तो पहली लाइन लिखो, सौ बात की एक बात, आओ मिलकर वृक्ष लगाएं हम सब साथ। हो गया नारा लेखन। स्वच्छ भारत पे आ गया, सौ बात की एक बात, देश को स्वच्छ करें मिलकर साथ। अगर मतदान पे आ गया तो सौ बात की एक बात, चलो मतदान करें साथ। हो गया राइमिंग वर्ड। तो अगर आप चाहोगे तो किसी भी टॉपिक पर बना लोगे। और उसके अलावा मैंने इधर भी देखो, युवा शक्ति के तीन काम, शिक्षा, सेवा और मतदान। दिमाग लगाओगे तो इधर भी आपको एग्जाम्पल मिलेगा। देश को विकास की गति दिखाना, युवा शक्ति को आगे बढ़ाना, लालच देखकर वोट जो मांगे, भ्रष्टाचार करेगा आगे। तो ये सारे एग्जाम्पल भी आप यहां से देख सकते हो जो मैंने आपके लिए मेहनत किया। और आखिरी एग्जाम्पल, कैसे खाओगे उनके हाथ की रोटियां जब पैदा ही नहीं होने दोगे बेटियां। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर आपने ये सारे एग्जाम्पल्स अच्छे से पढ़ लिया, याद कर लिया, तो मुझे नहीं लगता कि नारा लेखन में आपको कोई परेशानी होगी। और उम्मीद करता हूं कि नारा लेखन आपको अच्छे से समझ में आ गया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को अपना प्यार दिखाते हुए वीडियो को लाइक, कमेंट और दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने HINDI PARIWAR चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दे, जिससे आगे आने वाले वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके। मिलेंगे हम नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।